Hello friends, welcome to Vipra's Kitchen Lab. Tawa pulao बनाने के लिए यहाँ पे मैंने सारी सब्जियों को बारीक काट लिया है। सब्जियों को आप बारीक पतला लंबा काट भी सकते हो या फिर ग्रेट भी करके ले सकते हो। सबसे पहले हम एक तवे को गरम करेंगे। तवा मोटा होना चाहिए। इसमें ऐड किया है ऑयल। ऑयल हल्का सा गरम हो तब हम ऐड करेंगे बटर। बहुत ज़्यादा गरम तेल में बटर ऐड मत करिए। बटर अच्छे से पिघल गया है, इसमें ऐड करेंगे जीरा। जीरे को हम भून लेंगे, ये हल्का फूले तब इसमें हम ऐड करेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ लहसुन, बारीक कटा हुआ अदरक। इसमें आप मिर्ची, अदरक, लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर सकते हो या फिर इसे कूट कर भी ऐड कर सकते हो। इसे हमें आधे मिनट के लिए भूनना है। अब हम ऐड करेंगे इसमें प्याज। प्याज को अच्छे से मिक्स करके हम एक मिनट के लिए पकाएंगे। अगर आपके पास बड़ी साइज़ का तवा ना हो तो इसे आप कढ़ाई में भी बना सकते हो। प्याज का हल्का सा कलर चेंज हुआ है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी। इसमें आप फूलगोभी भी ऐड कर सकते हो। बारीक कटा हुआ गाजर। इसे हमें अच्छे से मिक्स करके एक मिनट के लिए पकाना है। इसमें आप उबला हुआ मटर भी ऐड कर सकते हो। उबला हुआ आलू को बारीक काट के भी आप ऐड कर सकते हो। इसमें ऐड किया है बारीक कटा हुआ टमाटर। इसे भी हम अच्छे से मिक्स करके एक मिनट के लिए पकाएंगे। Tava pulao में सारी सब्जियों को गलाना नहीं है, बहुत ज़्यादा इसे पकाना नहीं होता है। अब इसमें हम ऐड करेंगे हल्दी। हाफ टी स्पून हम ऐड करेंगे पुलाव का मसाला। अगर पुलाव का मसाला ना हो तो गरम मसाला ऐड करिए।
वन एंड हाफ टीस्पून हमने ऐड किया है पाव भाजी का मसाला। Tava pulao पाव भाजी के मसाले में ही बनाया जाता है और इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। चावल पकाते वक्त हमने नमक ऐड किया है। इसमें हमने ऐड किया है सब्जियों के हिस्से का नमक। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और आधे से एक मिनट के लिए हम पकाएंगे। पुलाव को बढ़िया सा कलर देने के लिए सूखी लाल मिर्च को आप पानी में भिगोकर उसका पेस्ट बना के भी ऐड कर सकते हो, या फिर इसमें ऐड करिए कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे मैंने वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड की है। इन सबको अच्छे से मिक्स करके आधे से एक मिनट के लिए पकाएंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे पकाए हुए चावल। चावल को आप पुलाव बनाते वक्त भी बना सकते हो या जो लेफ्ट ओवर चावल होते हैं उसका भी पुलाव बना सकते हो। इन सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। Tava pulao बनाने के लिए हमने जो सब्जियां ऐड की है वो आप टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हो। अब इसमें हम ऐड करेंगे हरा प्याज। Tava pulao मीडियम फ्लेम पे मैंने बनाया है, रोड साइड पे इसे फुल फ्लेम पे बनाया जाता है। सर्व करने से पहले हम इसमें ऐड करेंगे आधे नींबू का रस। बारीक कटा हुआ धनिया से इसे गार्निश करिए और खाने के लिए तैयार है tava pulao. Thank you.